हलो फ्रेंज कैसे हैं आप सब आयहोग आप सब बहुत अच्छे होगे तो चलिए अज फिर से चलते हैं अपने किचन के और देखते हैं कि आज हमारे कीजिन में कौन-कौनी टिप है लेकिन फ्रेंट्स अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ रहा हैं तो प्रीज चैनल को सब्सक्राइब करें बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अप्रोड करूँ नोटिफिकेशन आप तर पहुंच जाए और अगर आपके पास भी इस तरह के कोई टिप है तो आप मुझे लिख वेजिए मैं आप सभी के साथ में शेयर करूंगी तो चलिए चलते हैं और देखते हैं कि आज हमारे कीजिन में काम आने वाली कौन को से टिप है तो आज की हमा आए रेडिमेट गुलगप्पे का पूरी यानि कि जो आपका पापर जैसा पूरी आता है न वो और डाल दीजे उसे माइक्रोवेब में और इसे 40 सेकंड के लिए लगा दीजिए आप देखेंगे यह एक तम ऐसा फूलेगा न कि वो जो गुलगप्पे वारी की चटनी लेकर आए यह पॉड़ फाव में मिलता है और आपको लिक्विड फाव में मिलता है और इसमें डालेजे ठंडा ठंडा पानी थोरा सा बूंदी और कुछ भी आपको डालने की जरूत नहीं है घर में बनाए सौंट की चटनी और बनालेजे धनिय बुदीने की धनिया को अच्छी तरह भून लीजिए धनिया को अगर आप थोरा सा अच्छा गुलावी होने तक भूनेंगे न तो आप देखेंगे कि इसकी कुछबू भी अच्छी आएगी और यह पिसने में भी आसानी होगी और इसका कलर भी बहुत अच्छा आएगा और इसका अच्छा यह प्रसाद बन करके तयार होगा पंचामरित बनाते वक्त आप इसमें केला डाल लें और शहद डाल लें क्योंकि पंचामरित का मतलब है पांच चीजों का मिलन तो पांच चीजों से पंचामरित बनाया जाता है जिसमें केला शहद और गंगाजल यह सारे चीज जितने फिर ड्राइफ्रूट आपने ले रखे फाग में डालने के लिए उसे आप थोड़ा सा ड्राइदोस्ट कर लेजिए यानि कि सुखा ही से भोन लेजिए और भोन करके इसे हलका सा ठंडा कर लेजिए और फिर आपको चास्नी बनाना है चास्नी बनाने के लिए जितना आपने ड्राइफूट ले रखा है जैसे कि अगर आपने एक कटोरी ले रखा है तो एक कटोरी आप चीनी लेजिए और उसमें एक चमच घी डालना है घी डालने से होगा कि आपका जो पाग बनेगा आपके जो पटी बनेगी ड्राइफूट क होना चाहिए जिसे कि आपका पाक अच्छी तरह जम जाए तो आप जब भी इस तरह का पाक बनाए आप इस टिप को फॉलो करें तब बनाए कभी-कभी ऐसा होता है कि हम कई पार ड्राइफ रूट बहुत जादा खरीद कर लेकर आ जाते हैं और वो बरसाद के सीजन में ऐसा होता है कि देखते हैं सेल जाता है या फिर कीड़े लगने लग जाते हैं तो इससे बचाने के लिए मैं आपके साथ चूटा सा टिप शेयर कर लेजिए गैस के गैस पर रख करके बहुत जाद आपको भूनना नहीं है इसको थोरा सा ड्रायर अगर आप थोरा सा रोस्ट कर लेंगे न तो इसका जो मोश्चर है वो खतम हो जाएगा या फिर आप इसे धूब में रख देंगे दो से तीन दिन के लिए अच्छी धूब ऊच्छी दिखा देंगे तो भी आपका ये ठ्राय फूट खर्ам नहीं होगा लेकिन अगर आप रोस्ट कर देंगे तो यह बिल्कुल खराब में होगा इसका प्रीस भी थोरा सा चा आ जाता है और इसका जितना भी मौश्चर है यह निकाल जाता है तो आप जब भी ट्राइ इसका पूरा पानी निकाल लेजिए और फिर इसे पीस अलग कर लेजिए या फिर आप चाहे तो इस टिक के साथ भी इसे फ्राई कर सकते हैं उसके बाद जो भी खड़े मसाले और जो आपने प्याज अद रख लेसं टमाटर पीसा है ना वो सारी चीजे डाल करके भून लेज इस आपका जो स्वाध होगा ना स्वयाज आपका वह बहुत अच्छा आता है आप चाहे तो स्वयाज आपको मैरिनेट करके दही के साथ पर रख दीजे उससे भी इसका स्वाध काफी अच्छा आता है तो आप जब भी स्वयाज आप बनाएं तो इस छोटी सी टिप को लाइक करें अपने फेमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें ताकि वो भी इसका फायदा उठा सकें और अगर आप मेरे चैनल पर फ्रेंड्स पहली बारा हैं तो प्लीज प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपके पास भी इस तरह की कोई टिप हो तो आप मुझे बाइ